जय हिंद, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Ashutosh Pandey all rounder classes में। आज हिस्ट्री क्लास में Baudh dharm का छठवां क्लास है, आज इसको देखिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा। और चलिए देखते हैं अब सीधे हम क्लास पे। तो महात्मा बुद्ध ने अपने अनुयायियों को 10 ऐसी बातें करने को मना किया था जिसे सील कहते हैं। अब देखिए सील में इसने इन्होंने 10 बातें क्या-क्या करने को मना किया था, इसमें हमने लिखा है अहिंसा यानी हिंसा न करना, सत्य यानी सत्य बोलना यानी झूठ न बोलना, आस्तेय यानी चोरी न करना, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य, नृत्य गान का त्याग, फिर श्रृंगार प्रसाधनों का त्याग, असमय भोजन न करना, सुखप्रद बिस्तर पे न सोना, स्त्रियों का संसर्ग न करना। तो ये 10 सील महात्मा बुद्ध ने बताया था। अब नीचे चलते हैं। बुद्ध का जन्म, ज्ञान प्राप्ति और महापरिनिर्वाण तीनों वैशाख पूर्णिमा के दिन हुआ था। महात्मा बुद्ध का जन्म जो हुआ था और ज्ञान और जो उनको महापरिनिर्वाण जो तीनों हुआ था वो वैशाख पूर्णिमा के दिन हुआ था, इसलिए वैशाख पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। अब महात्मा बुद्ध के मृत्यु के बाद इनकी अस्थियों को 8 अलग-अलग स्थानों पे भेज दिया गया, जिसे अष्ट महास्थान कहते हैं। महात्मा बुद्ध के मृत्यु के बाद इनकी अस्थियों को आठ महा अलग-अलग स्थानों पे भेज दिया गया, जिसे अष्ट महास्थान कहते हैं। और फिर महात्मा बुद्ध के मृत्यु के बाद Baudh dharm के प्रचार प्रसार के लिए 4 बौद्ध संगीतियों का आयोजन किया गया था। तो अब हम लोग 4 बौद्ध संगीति देखते हैं। प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी और ये हुई थी राजगृह में, और इसके अध्यक्ष थे महाकश्यप। और इस समय किसका शासन था? तो अजातशत्रु का शासन था। प्रथम बौद्ध संगीति में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व राजगृह में हुई थी और इसके अध्यक्ष थे महाकश्यप। इस समय अजातशत्रु का शासन था। अब द्वितीय बौद्ध संगीति तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में वैशाली में हुई थी और इसके अध्यक्ष थे साबक मीर थे। और उस समय जो राजा का शासन था उस समय कालाशोक थे, जब द्वितीय बौद्ध संगीति तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। तो अब तृतीय बौद्ध संगीति दो सौ पचास ईसा पूर्व पाटलिपुत्र में हुई थी और इसके अध्यक्ष थे मोगलीपुत्तिस। मोगलीपुत्तिस इसके अध्यक्ष थे तृतीय बौद्ध संगीति के। और इस समय जिसका शासक था वो अशोक का था, यानी इस समय के राजा अशोक थे जब बौद्ध तृतीय बौद्ध संगीति हुई थी। और चतुर्थ बौद्ध संगीति जो प्रथम सदी में यानी अंठानवे ईसा पूर्व में हुई थी, कहाँ हुई थी? तो कुंडलवन कश्मीर में, कश्मीर के कुंडलवन में चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी।
और इसके अध्यक्ष थे वसुमित्र और इस समय जो शासन था वो कनिष्क का शासन था। तो ये चारों बौद्ध संगीति हमने पढ़ा और इन दस सील के बारे में पढ़ा, महात्मा बुद्ध के जन्म, मृत्यु और महापरिनिर्वाण के बारे में पढ़ा। अब अगले वीडियो में क्या पढ़ेंगे उस उस समय पता चलेगा। मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।